Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed third semester according to Kanpur University. जो हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन की सीरीज कर रहे हैं उसमें एक क्वेश्चन डेली आपको मिलता है ताकि आप क्वेश्चन को अच्छे से कवर कर पाएँ। ठीक है, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है आपको एक क्वेश्चन पर डे तो मिलेगा ही मिलेगा। कोशिश करेंगे कि दो क्वेश्चन करवा दें। ठीक है, और इससे पहले हम दो क्वेश्चन करवा चुके हैं, आज क्वेश्चन नंबर आपका थ्री रहेगा। अगर आपने ये क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं दोनों तो इनको आप पढ़ लीजिए। ये देखिए, ये 21 तारीख में क्वेश्चन करवाया गया है और आज 22 यानी कि इसको कल ही करवाया गया है। ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड था और जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो आपका 20 तारीख में करवाया गया है, तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। इस तरीके से ये क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं और इनको टाइम के साथ कवर करते रहिए, अन्यथा बाद में ज़्यादा वर्क हो जाता है, ज़्यादा लोड हो जाता है, तो फिर समझ में नहीं आता है क्या पढ़ें क्या छोड़ दें। चलिए शुरू करते हैं। बीएड सेमेस्टर थर्ड है आपका पेपर, ये हमारा फर्स्ट चल रहा है। ओके, यूनिट भी आपकी ये थ्री है, लॉन्ग क्वेश्चंस की सीरीज है by SP sir. For paid notes, अगर आप Paid Notes अभी तक आपने नहीं लिए हैं तो हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, Paid Notes ले लेते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री रहेगा। ऐसे क्वेश्चन हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जितने मैं आपको करवा दूंगा। क्वेश्चंस को इस तरीके से लिखा गया है ताकि आप ये समझ पाएं कि एग्जाम में हमको कैसे लिखना है। इस तरीके से क्वेश्चंस को लिखा जाता है बहुत मेहनत करके। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कहता है, स्कूल या विद्यालय का अर्थ व परिभाषा बताते हुए इसके कार्यों की विवेचना कीजिए तथा विद्यालय व समाज के बीच संबंध स्थापित कीजिए। आपको स्कूल या विद्यालय का अर्थ परिभाषा बतानी है, फिर इसके कार्य बताने हैं, उसके बाद विद्यालय और समाज के बीच क्या संबंध है वो आपको बताना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले स्कूल या विद्यालय होता क्या है, इसका अर्थ क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं, संस्कृत भाषा में विद्यालय विद्या प्लस आलय अर्थात विद्या का स्थान, यानी कि संस्कृत में जो शब्द विद्यालय है ये संस्कृत भाषा का शब्द है। ठीक है, और इसका मतलब ये दो शब्दों से मिलकर के बना है, विद्या प्लस आलय। विद्या का मतलब शिक्षा होता है, आलय का मतलब स्थान होता है, प्लेस होता है। वह स्थान जहां शिक्षा दी जाती है विद्यालय कहलाता है। ठीक है, विद्यालय को अंग्रेजी में स्कूल कहते हैं, you all knows, है ना, आप सभी जानते हैं विद्यालय में स्कूल को अंग्रेजी में, विद्यालय को अंग्रेजी में स्कूल कहते हैं। स्कूल शब्द की उत्पत्ति एक ग्रीक शब्द स्खोले से हुई है। जो स्कूल शब्द है हमारा वो एक ग्रीक भाषा का शब्द है स्खोले, जिससे निकल करके आया स्कूल। इस शब्द का अर्थ होता है अवकाश, यानी कि पुराने समय में यूनान में क्या था, ये जो अवकाश के स्थान होते थे इन्हीं को स्कूल के नाम से संबोधित किया जाता था। अवकाश के स्थान क्या होता है? अवकाश के वो स्थान जहां व्यक्ति अपना खाली समय व्यतीत करता था, अवकाश का समय व्यतीत करता था, फ्री टाइम जहां लोग जो है बातें करने के लिए इकट्ठा होते थे, गपशप मारने के लिए इकट्ठा होते थे, वो अवकाश स्थान कहे जाते थे। आप पुराने समय में ऐसा होता था, गांव में चौपाल लगती थी शाम को, है ना, कहीं कोई एक स्थान होता था बढ़िया जहां लोग इकट्ठा हुआ करते थे। अब तो शहरों में तो है ही नहीं, गांव में भी अब वो नहीं है कि जहां चार लोग इकट्ठे होकर के बातें करें। पहले तो क्या था, प्राचीन समय की बात है ना ये, वहाँ इस, ऐसे स्थान जहाँ अपना लोग खाली समय बिताया करते थे। मान लीजिए वहाँ कोई थोड़ा जो है होशियार व्यक्ति है, वो अपने ज्ञान की बातें करने लग गया, तो धीरे धीरे इस तरीके से वो स्थान ऐसे बन गए जहाँ फिर एक निश्चित कर लिया गया कि एक समय के अनुसार सबको यहाँ इकट्ठा होना है, और फिर जो है एक कि हम किस किस बात किस किस टॉपिक पर चर्चा करेंगे, ये सब तरीके से एक निश्चित योजना बना ली गई, एक निश्चित पाठ्यक्रम कर लिया गया। तो धीरे धीरे ये जो अवकाशालय थे ऐसे स्थान बन गए जहां पर शिक्षक किसी निश्चित योजना के अनुसार एक निश्चित पाठ्यक्रम को निश्चित समय के भीतर समाप्त करने लग गए। ये है हमारा विद्यालय का अर्थ। ये अर्थ पढ़ने के बाद अब हम बात करेंगे विद्यालय की परिभाषाओं की। बहुत मेहनत लगती है क्लास आप तक पहुंचाने में, लाइक और कमेंट बहुत कम करते हैं आप लोग। देखिए, जॉन डीवी के अनुसार स्कूल एक ऐसा विशेष वातावरण है, this is the specific atmosphere, जहां बालक के वांछित की दृष्टि से उसी विशिष्ट क्रियाओं तथा व्यवसायों की शिक्षा दी जाती है जिससे बालक का विकास हो सके, बालक का भला हो सके। एक स्पेसिफिक एटमॉस्फेयर हमें कौन देता है? विद्यालय देता है। बालक को ध्यान में रख करके, है ना, उसको शिक्षा दी जाती है, उसको ऐसी क्रियाओं को ध्यान में रखा जाता है बालक का विकास हो सके। जे एम रॉस कहते हैं स्कूल वे संस्थाएं हैं जिनको सभ्य मानव ने इस दृष्टि से स्थापित किया है कि समाज में सुव्यवस्थित तथा योग्य सदस्यता के लिए बालकों की तैयारी में सहायता मिल पाए। तो ये परिभाषाएं हैं, कोशिश कीजिएगा कि दो परिभाषाएं आपको आनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, चलिए। तो स्कूल का अर्थ और परिभाषा क्या है क्वेश्चन में? स्कूल का अर्थ और परिभाषा तो हमने पढ़ लिया, बता इसके कार्यों की विवेचना करनी है, यानी कि अब हमको इसके कार्य पढ़ने हैं। देखिए एक बात और बता दें, जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो इस तरीके से हिंदी के बाद इंग्लिश आगे लिख सकते हैं एग्जाम में, लेकिन इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश लिख करके आगे हिंदी नहीं लिख सकते, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। स्कूल के जो कार्य हैं, विद्यालय के कार्यों को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है।
विद्यालय के कार्यों को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, औपचारिक कार्य और अनौपचारिक कार्य, यानी कि फॉर्मल इनफॉर्मल में। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे स्कूल के जो औपचारिक कार्य हैं, जो फॉर्मल फंक्शंस हैं ऑफ स्कूल, उनकी बात करते हैं। स्कूल का जो फॉर्मल फंक्शन है वो ये है मानसिक योग्यताओं का विकास करना। क्या है? मानसिक योग्यताओं का विकास करना। किसकी मानसिक योग्यताओं का? बालक की मानसिक योग्यताओं का। स्कूल का प्रथम औपचारिक कार्य बालक की मानसिक शक्तियों का विकास करना है, उसके अंदर जो मेंटल पावर्स हैं उनको डेवलप करना है। बच्चे के अंदर जो भी शक्तियां होती हैं वो जन्मजात होती हैं, टीचर उनको डेवलप करने का प्रयास करता है, टीचर उनको बाहर निकालने का प्रयास करता है, शिक्षा के माध्यम से हम उनको उजागर करने का काम करते हैं। तो स्कूल भी जो है उसका क्या काम है? मानसिक शक्तियों का विकास करना है, जिससे वह अपनी स्वतंत्र विचार शक्ति को सोचने, समझने एवं कार्य करने में सफलतापूर्वक प्रयोग कर सके। जब उसके अंदर मेंटल पावर डेवलप हो जाएगी तो वो जो है विचार शक्ति को सोचने, यानी कि उसके अंदर सोचने की क्षमता आ जाएगी, समझने की क्षमता आ जाएगी, कार्य करने की क्षमता आ जाएगी, तर्क वितर्क करने की क्षमता आ जाएगी, चार लोगों से बात करने की अकल आ जाएगी। तो ये सब क्या होगा, जब मेंटल पावर्स का डेवलपमेंट हो जाएगा तब व्यक्ति समझदार हो जाएगा। इसमें अहम भूमिका विद्यालय निभाता है। गतिशील एवं संतुलित मस्तिष्क का निर्माण, कैसे, कैसे मस्तिष्क का निर्माण करना है? जो गतिशील हो, संतुलित हो, है ना। स्कूल का दूसरा औपचारिक कार्य बालक को ऐसा ज्ञान देना है जो स्वयं साध्य ना हो, अपितु साध्य को प्राप्त करने का एक साधन हो। स्कूल का जो दूसरा काम है वो ये है, बालक को ऐसा ज्ञान दिया जाए जो स्वयं साध्य ना हो बल्कि साध्य को प्राप्त करने का एक साधन हो। साध्य का मतलब क्या है? साध्य क्या है? ऐसा गतिशील और संतुलित मस्तिष्क जो प्रत्येक परिस्थिति में साधनपूर्ण हो और अज्ञात भविष्य के लिए नवीन मूल्यों का निर्माण कर सके, यानी कि वो हर एक कंडीशन में हर एक प्रॉब्लम को फेस कर पाए, समायोजन कर पाए, अपने आप को एडजस्टमेंट कर पाए और अज्ञात जो भविष्य है उसके लिए नए नए मूल्यों का निर्माण कर पाए। ठीक है, यानी कि भविष्य के बारे में उचित तरीके से सोच पाए, अपने आप को सही डायरेक्शन में ले जा पाए, है ना। अब देखिए आर्थिक कुशलता की बात करते हैं। विद्यालय आर्थिक दृष्टि से बालकों को कुशल बनाने का कार्य भी संपन्न करते हैं। जो आर्थिक जो विद्यालय हैं वो बच्चों को आर्थिक दृष्टि से, है ना, बालकों को कुशल बनाने का कार्य भी करते हैं। औद्योगिक और व्यावसायिक शिक्षा प्रदान कर वे उन्हें आजीविका निर्वहन योग्य बनाने का काम करते हैं, जिससे भावी जीवन सुखमय बन सके। विद्यालय का काम है बच्चों को उद्योग से संबंधित, व्यवसाय से संबंधित शिक्षा देनी चाहिए, ताकि वो अपने जीविका, ताकि वो अपना, अपनी जीविका खुद कमा सकें, दूसरों पर निर्भर ना रहें, है ना। ये विद्यालय का काम है कि उसको कुशल बना देना, स्किलफुल बना देना, उसको स्वयं में सक्षम बना देना, योग्य बना देना कि वो अपने आप का जीवन निर्वाह कर पाए, अपने फैमिली को लेकर के साथ में चल पाए, इस तरीके से उसका जो भावी जीवन है वो सुखमय बन पाए। ठीक है, किसका काम है? विद्यालय का काम है। आगे बात करेंगे, विद्यालय का काम है बालक के चरित्र का निर्माण करना, जो कि अहम होता है। देखिए, नैतिक एवं चारित्रिक विकास सामाजिक वातावरण में सामाजिक क्रियाओं द्वारा ही संभव है। नैतिक विकास, मोरल डेवलपमेंट, चारित्रिक विकास, ये सामाजिक वातावरण में जो सामाजिक क्रियाएं होती हैं उनके द्वारा ही संभव है। इसलिए स्कूल को चाहिए कि वो बालकों के सामने ऐसा शुद्ध, स्वच्छ, साफ, निर्मल, पवित्र सामाजिक वातावरण प्रस्तुत करें जिससे बालकों में चरित्र का विकास हो सके, है ना। आगे बढ़ते हैं, व्यावसायिक तथा औद्योगिक शिक्षा की बात करेंगे। ये किसका काम है? विद्यालय का काम है कि वो व्यवसाय से संबंधित शिक्षा दें, औद्योगिक शिक्षा दें। एक सेकंड, आर्थिक कुशलता, ठीक है, चलिए व्यावसायिक और औद्योगिक शिक्षा। भारत जैसे निर्धन देश में, भारत जैसे गरीब देश में स्कूलों को इस संबंध में विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। स्कूल बालकों को ऐसी शिक्षा प्रदान करें जिससे आगे चलकर वे समाज तथा अन्य व्यक्तियों पर भार ना बने, दूसरों पर बोझ ना बने, अपनी जीविका को स्वयं ही अपन कर लें। दोनों में लग रहा है सेम लिखा हुआ है। यहाँ पे हेडिंग है हमारी आर्थिक कुशलता, यानी कि आर्थिक रूप से बच्चों को मजबूत बनाना विद्यालय का काम है। यहाँ पे व्यवसाय और उद्योग से संबंधित शिक्षा देना, इसमें बात कही गई है। ये पांच पॉइंट हो गए जो औपचारिक कार्य हैं स्कूल के। अब स्कूल के कुछ अनौपचारिक कार्य भी हैं, इनकी बात करते हैं। इनफॉर्मल फंक्शंस ऑफ स्कूल देखिएगा। स्कूल के अनौपचारिक कार्यों का संबंध बालक के शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास से है। इन तीनों पर ही बात करेंगे। शारीरिक विकास देखिएगा, विद्यालय का कार्य बालकों को शारीरिक विकास के अवसर प्रदान करना है।
जिससे वे स्वस्थ और शक्तिशाली बन करके समाज के स्वस्थ एवं सुखी नागरिक बन सकें। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है, ऐसा कहा गया है। तो इस विद्यालय का भी काम है कि बच्चे को फिजिकल जो है, फिजिकली उसको मजबूत बनाए, है ना, शारीरिक विकास के अवसर प्रदान करे ताकि उसका फिजिकल डेवलपमेंट अच्छे तरीके से हो सके, जिससे बालक स्वस्थ रहे, शक्तिशाली बन करके समाज के स्वस्थ और सुखी नागरिक वो बन पाए, है ना, दूसरों की मदद कर पाए, समाज की मदद कर पाए। कब कर पाएगा? जब खुद जो है मजबूत होगा, स्वस्थ होगा। आगे बढ़ते हैं, सामाजिक भावना का विकास करना, एक दूसरे के साथ सहयोग की भावना, भ्रातृत्व की भावना, भाईचारे के साथ रहना, कौन सिखाएगा? विद्यालय सिखाएगा। विद्यालय भी समाज का एक छोटा रूप है, विद्यालय भी समाज का एक लघु रूप है, है ना। विद्यालय भी तो एक समाज ही है, इसलिए विद्यालय को चाहिए कि वह बालकों में सामाजिक सहयोग, समाज के लोगों के साथ कैसे एक दूसरे की हेल्प करते हुए, एक दूसरे का सहयोग करते हुए, सहनशीलता हमारे अंदर होनी चाहिए। दूसरे ने जरा सी बात कही, मुक्का मार दिया, गलत बात है। सहनशीलता होनी चाहिए, अनुशासन के साथ रहना चाहिए, सहानुभूति होनी चाहिए और सामाजिक चेतना जैसे गुणों का विकास करें। किसका काम है? विद्यालय का काम है कि बच्चे के अंदर सामाजिक भावना का भी विकास करें। ठीक है, आगे देखिएगा नेक्स्ट वन, जितना ये क्वेश्चन हमारा लिखा है, जब आप इसको एग्जाम कॉपी में लिखेंगे तो ये आपका साढ़े चार से पाँच पेज में, पाँच पेज कम तो जाएगा नहीं, चार पेज यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, पाँच से ऊपर ही जाएगा। संवेगात्मक विकास देखिएगा, बालकों में संवेगात्मक विकास करने के लिए स्कूल का समस्त वातावरण कलात्मक होना चाहिए। कलात्मक वातावरण होगा तभी हम बच्चे के अंदर संवेगात्मक डेवलपमेंट कर सकते हैं, विकास कर सकते हैं। विद्यालय में अनेक क्रियाओं का आयोजन होता है, जैसे संगीत सम्मेलन हो गया, शैक्षिक यात्रा यानी कि ट्रिप पर ले जाना हो गया, वाद विवाद प्रतियोगिता, ग्रुप डिस्कशन हो गया, खेल प्रतियोगिता हो गई आदि कई ऐसी प्रतियोगिताएं हैं जिसके माध्यम से बालकों में संवेगात्मक विकास हो सकता है। तो यहाँ तक तो बात हुई हमारी जो हम विद्यालय के कार्य पढ़ रहे थे। विद्यालय के कार्य पढ़े हमने, औपचारिक कार्य, अनौपचारिक कार्य, अर्थ पढ़ लिया, परिभाषा पढ़ ली, इसके कार्य पढ़ लिए, औपचारिक और अनौपचारिक। अब कह रहा है विद्यालय और समाज के बीच क्या संबंध है, इनको बताइएगा। देखिए अब विद्यालय और समाज के बीच क्या संबंध है, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे Paid Notes ना लिए हो तो हमारा नंबर जो दिया गया है नीचे भी दिया है मैंने, इस नंबर पर मैसेज करके फटाफट नोट्स ले लिए, ये सारे नोट्स आपको फॉरवर्ड किए जाएंगे। गजब कंटेंट के साथ आप अपनी बेहतरीन 90% से ऊपर आएंगे अगर आप ये सब पढ़ लेते हैं तो। देखिए relationship between school and society, अगर आप चाहें तो एग्जाम में ऐसे लिख सकते हैं एज it is.
विद्यालय और समाज का घनिष्ठ संबंध है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं, दोनों एक सिक्के के एक पहलू हैं। विद्यालय समाज की संस्कृति का हस्तांतरण, ट्रांसफर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में करते हैं। भाई विद्यालय का काम क्या है, शिक्षा का काम क्या है, समाज की जो संस्कृति है उसको बचाना, उसका ट्रांसफर करना एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, है ना। विद्यालय के हमारे पेरेंट्स ने जो संस्कृति हमको दी है, धरोहर के रूप में हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, जो फोर फादर्स हैं, उन्होंने जो संस्कृति, जो कल्चर हमको दिया है, धरोहर के रूप में है हमारे पास, हम उसको आने वाली पीढ़ी को दे करके जाएंगे, है ना। विद्यालय के माध्यम से समाज आधारभूत सामाजिक स्थायित्व प्राप्त करता है। विद्यालय ही तो वो माध्यम है जिसके माध्यम से समाज जो है वो आधारभूत सामाजिक स्थायित्व प्राप्त कर पाता है और अपनी परंपराएं, मूल्य, विश्वास, अभिवृत्तियां और अपेक्षाओं को रख रखाव एवं उन्हें सुरक्षित रख पाता है। आगे बात करेंगे, हर बच्चे के भविष्य हैं। देखिएगा लिखा हुआ है हर बच्चे समाज के भविष्य हैं, हमारे बच्चे, सॉरी सॉरी हमारे बच्चे समाज के भविष्य हैं जो अभी गैर सामाजिक समुदाय में रहते हैं। इनका शिक्षा के माध्यम से जो विद्यालय में प्राप्त होती है उसके माध्यम से समाजीकरण किया जाता है। इस प्रकार शिक्षा समाज में सामाजिक परिवर्तन का एक कारण होती है। डियर फ्रेंड, ये जो क्वेश्चन है ये लॉन्ग में भी पूछा जाता है कि विद्यालय और समाज के मध्य संबंध बताइए, विस्तृत रूप में, विस्तार से बताइए, तो उसके लिए आप इसको बढ़ा चढ़ा करके लिख सकते हैं, पॉइंट्स में लिख सकते हैं इस बात को, ठीक है। मैंने यहाँ पे इसको शॉर्ट में लिखा है क्योंकि क्वेश्चन में, लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है तो पांच पेज वैसे फिल हो जाने थे हमारे, तो इसको इतना ही लिखेंगे, ठीक है। बाकी नोट्स ना लिए हो तो इस नंबर पर फटाफट मैसेज करके नोट्स ले लीजिए। ये सारे नोट्स पेड स्टूडेंट्स को फॉरवर्ड कर दिए जाते हैं, ग्रुप बना होता है, ठीक है। क्लास कैसे रही, एक लाइक एक कमेंट जरूर चाहिए। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, इतना अच्छा कंटेंट तैयार करते हैं, आप तक पहुंचाते हैं, तो आप एक लाइक एक कमेंट तो कर ही सकते हैं। अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जरूर पहुंचाइएगा, बताइए कि कौन-कौन अपने कॉलेज ग्रुप में पहुंचाता है। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में बेस्ट कंटेंट के साथ, बेस्ट क्वेश्चन के साथ।